टोकियो ओलम्पिक 2020 खत्म हो चुका है लेकिन इस बार खेलों के महाकुम में कई मौके ऐसे आए जो यादकार बन गए एक साल टलने के बाद साल 2021 में हुए टोकियो ओलम्पिक में भारतिय खिलाडियों ने इतिहास रच दिया मैडल मिलना या ना मिलना माईने नहीं रखता माईने रखता है तो वो पल वो यादे कितनी शांदार थी चली इस टोकियो ओलम्पिक को लेकर खास बातें आपको बतात तोकियो उलंपिक 2020 में 120 खिलाडियों ने हिस्सा लिया था और ये अब तक का सबसे बड़ा डल था किि इससे पहले साल 206 के रियो उलंपिक में 117 खिलाडियों ने हिस्सा लिया था और तब भी वो अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड था अब एक ऐसी बात जो शायद ही किसी को पता होगी ओलम्पिक में आज तक भारत के सबसे कम खिलाडी सन उन्निसों में गए थे मात्र एक खिलाडी ने सन उन्निसों में हिस्सा लिया था ये बात उस समय की है जब हमारा देश ब्रिटेन हुकूमत का घुलाम था इस खेल में हिस्सा लेने वाले खिलाडी का नाप नौमन प्रिचाड है अब बात इस बार के चोकियों उलम्पिक की करते हैं भारत के लिए सबसे भावुक पल वो था जब नीरत चोपडा ने भाला फेंग प्रतियोगता में भारत के लिए उलम्पिक्स का पहला गोल्ड मेडल जीता था साल उनिस वसी के बाद भारतिय राश्रुगान जब चला तो अपने आप में हर भारत वासी के लिए ये गर्व का पल था अब दूसरी भावुक कर देनी वाली तस्वीर इसी खुबसूरत पल से जुड़ी हुई है दरसल इंग्लैंड में चल रहे भारत के मैच के बीच कॉमेंटरी कर रहे सुनिल गवासकर भी भावुक दिखे और कॉमेंटरी चोड़ ऑलम्पिक में भारत के गोल्ड के खुशी जाहिर करते दिखे साथ ही गाने लगे मेरी देश की धर्ती सोना उगले उगले हीरे मुट तीसरा भावुक कर देने वाला पल भारतिय महिला हौकी टीम का है देखिए ज़रा ये भारत की महिला हौकी टीम बेशक कोई मैडल नहीं जीती लेकिन जिस तरीके से ब्रिटन की धाकर टीम से हमारी लड़किया लड़ी दिल से बस एक ही आवाज आई एक ही तो दिल है कितनी बार जितोगे उनके अच्छे प्रदर्शन के बाद ग्रेट ब्रिटन के ओफिशल हौकी टीम के ट्विटर हैंडल से भी भारतिय महिला हौकी टीम को शाबाशी दी गई थी ट्वीट में लिखा था कि क्या गजब का खेल था क्या गजब के खिलाड़ी थे हौकी इंडिया टोकियो उलम्पिक 2020 में आपने कुछ खास किया है और आने वाला साल बेतरीन है अब जरा ये तस्वीर देखिए जब भारतिय महिला हौकी टीम की खिलाड़ी नेहा गोयल हर के बाद घुटनों के बल बैट कर रोने लगी नेहा को बीच मैदान में इस तरह से रोता देख कर इंग्लैंड की एक खिलाड़ी भी हैरान रह गई उनके पास आई बैट कर उन्हें सांत वना दी इसे ही तो कहते हैं एक असली स्पोर्ट्समें स्पिरिट टोकियो उलम्पिक 2020 में भारतिय पुरुशो की टीम में क्या कमाल का खेल खीला भारतिय पुरुशो की टीम ने उन्चास साल के लंबे इंतजार के बाद उलम्पिक में शांदार प्रदर्शन किया और टीम के शांदार प्रदर्शन के बाद हर तरफ मानु जश्न का महल था अब इसमें भावुक कर देने वाला पल क्या है तो देखिए टोकियो अलम्पिक में तब भारतिय पुरुष होके टीम ब्रिटेन को हरा कर सेमी फाइनल में पहुंची पूरे दुनिया में लोग खुशी से जूम उठे इसे बीच ये जो तस्वीरें आप देख रही है ये कॉमेंटरी रूम की थी जहां पर भारतिय होके टीम की जीत के साथ ही कमेंटेटर सुनिल तनेजा और सिधार्थ पांडे कमेंटरी करते हुए भावुक हो गए हमारा भारत हमारी शान है और ये शान यहां के अलग-अलग रंगों, परंपराओं, संस्कृति और यहां के लोगों की कड़ी मेहनत के कारण है इस बार खिलाडियों ने शानदार प्रदर्शन का रविश्वय मांचित्र पन भारत का परचम लहराया है देखिएगा वो दिन दूर नहीं जब हमारा भारत हर खेल में नंबर वन होगा तो आज हमारी इस खास पेशकुष्ट में इतना ही, हम जल्दी ही ऐसी कहानी लेकर जरूर आएंगे तब तक के लिए आप बने रहे जरूरता टीवी के सोशल मीडिया प्लेटफर्म के साथ